durg निवासी अंतर्राष्ट्रीय शायर एवं कवि रौनक जमाल का जन्मदिन विगत दिनों देश भर के शायरों, कवियों व प्रबुद्ध नागरिकों की मौजूदगी में हर्षोल्लास के साथ मनाया गया था। शायर रौनक जमाल को उनके जन्मदिन की बधाई देने का सिलसिला लगातार जारी है। कवि और शायर किस तरह उनको जुबानी मुबारकबाद दे रहे हैं, आप भी देखिए।
यूँ तो 25 मई 2024 durg शहर के लिए ऐतिहासिक दिन रहा, क्योंकि इस दिन डॉक्टर रौनक जमाल के सत्तरवें जन्मदिवस के मौके पर पांच किताबों के विमोचन का उत्सव शहर के एक निजी होटल में हर्ष और उल्लास के साथ मनाया गया। इस आयोजन में प्रदेश ही नहीं बल्कि पूरे देश के शायर, कवि, लेखक और साहित्यकारों ने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई और अंतर्राष्ट्रीय साहित्यकार की किताबों के विमोचन की सफलता में चार चांद लगा दिए। लेकिन ये सिलसिला थमने का नाम ही नहीं ले रहा है, क्योंकि प्रत्येक को अपने मन की भावना प्रकट करने का अवसर मंच प्रदान नहीं कर सका। सो प्रदेश एवं गैर प्रदेशी शायर कवि अपनी मार्मिक स्पर्श के द्वारा अपनी भावनाओं को जनमानस तक पहुंचाने हेतु लयबद्ध हैं। डॉक्टर रौनक जमाल ऐसे व्यक्तित्व के धनी हैं और ऐसे व्यक्तित्व की धरोहर हैं जिन्होंने अपनी दैनिक जीवनचर्या में सादगी भरे पारिवारिक दायित्वों का सकुशल निर्वहन करते हुए मातृभूमि के कर्जों को समय रहते पूर्ण कर जातिवाद के कांटों भरे डंगनियों में महकते हुए गुलाबों को खिलाकर chattisgarh ही नहीं बल्कि पूरे राष्ट्र में व्यक्ति प्रेम का शंखनाद कर युवा पीढ़ियों में साहित्यिक धरोहर के प्रति उत्साहवर्धन किया है और नई चेतना उनमें लाने के लिए मील का पत्थर साबित हो रहा है। इसी कड़ी में राजनांदगांव के अब्दुल सलाम कौसर ने कहा है कि चमन की गोद में गुलाब बन के रहो, तुम कभी आफताब कभी महताब बन के रहो। तुम्हारे नाम से रौनक अदब का नाम चले, हर एक दौर में तुम लाजवाब बन के रहो। वहीं रायपुर के फजले अब्बासी सैफी ने अपने अल्फाजों में कुछ यूं बयां किया कि महफिल यूं ही सजी मिले रौनक जमाल को, दुनिया की हर खुशी मिले रौनक जमाल को। सैफी चलो दुआ करें परवरदिगार से, सौ साल जिंदगी मिले रौनक जमाल को। तो इसी कड़ी में durg की सबा निजामी का डॉक्टर रौनक जमाल को बधाई देने का ये प्यारा अंदाज सुनिए। योम विलादत आज मुबारक हो मरहबा, तबरिक पेश करती है दिल से तुम्हें सबा। पहचान है किताबों से रौनक जमाल की, हर एक किताब उनकी है बेहद कमाल की। तो इस्पात नगरी की शाहीन साहिबा का अंदाज ही निराला रहा, शब्दों की माला और ये शेर तारीफ़ काबिल रहा कि खूबसूरत है शाबान है ज़िंदगी उनकी, कामयाबी से भरी किताब है। मैं लिखने बैठूं तो लफ्ज़ कम पड़ जाएं, जमाल साहब में खूबियां बेहिसाब है। bhilai की अंतर्राष्ट्रीय कवित्री डॉक्टर बीना सिंह शीरी जुबा व्यक्तित्व है जिनका कमाल है, स्वयं में जो जवाब और सवाल है।
पुस्तक विमोचन के अवसर पर कहती हूँ, लेखनी जनाब रौनक जी की बेमिसाल है। शामिल शायर नवेद रजा ने अपने अल्फाजों में कहा कि कागज़ के वर्कों पे करते हैं लिख कर ख्याल को मुबारकबाद, अदबी दुनिया जिनकी है उस कमल को मुबारकबाद। नावे दुआगर है इस विलादत पे रब से हाथ उठ के, अहले अहबाब की रौनक इस जमाल को मुबारकबाद। तो अंतर्राष्ट्रीय साहित्यकार डॉक्टर रौनक जमाल को उनकी जन्मदिन की मुबारकबाद देने का सिलसिला कुछ यूं जारी रहा कि शायरों और कवियों और साहित्यकारों ने अपने अल्फाजों से बड़ी माला ही बुन डाली और इस माला के कुछ बूंद हम आप तक अभी पहुंचा पाए हैं। ACN news के लिए शाहीन खान की report.